Hello friends, welcome to our channel. आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि अगर आपका FASTag काम नहीं कर रहा है toll plaza पे तो उसके क्या रीजंस हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली हर एक वीडियो आप तक पहुंचे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको कुछ रीजंस बता देता हूं, जिसके चार रीजंस हैं अगर आपका टैग काम नहीं कर रहा है। जो पहला रीज़न होता है इसमें वो होता है आपका Blacklist, जो कि toll plaza से Blacklist होता है। जो दूसरा रीज़न होता है इसमें वो होता है आपका इशूड स्टेज। एंड तीसरा रीज़न इसका होता है आपका लो बैलेंस का। फोर्थ रीज़न होता है आपका इसमें सस्पेंशन मोड का। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको इसमें Blacklist का बताता हूँ कि क्या होता है और क्यों होता है ऐसा। तो जब भी हम toll plaza पे जाते हैं तो हमारा बारकोड जो है वो रीड करता है स्कैनर, और स्कैन करके वहाँ से जो पैसा होता है वो आपके वॉलेट से कट जाता है। बट होता क्या है, जब भी हम कभी toll plaza पे क्रॉस करते हैं तो हमें शो करता है कि आपका जो टैग है वो Blacklist है। तो ये किसी पर्टिकुलर टोल से होता है जो Blacklist होता है, या तो कुछ पेंडिंग अमाउंट होता है जो सेटल नहीं होता है, इस कारण से भी आपका जो टैग है वो Blacklist हो जाता है। तो आपको जो सेटलमेंट का अमाउंट होता है वो पे करने के बाद वहाँ से आप टैग जो है अपना Blacklist से हटा सकते हैं। एंड जो दूसरा रीज़न इसका होता है वो होता है आपका इशूड का। तो इशूड में क्या होता है कि जैसे कि आप प्लाजा पे जाते हैं, प्लाजा का बारकोड स्कैन करता है बट वो स्कैन नहीं कर पाता और वो बोलता है toll plaza पे कि आपका जो टैग है वो काम नहीं कर रहा, क्योंकि वो होता है आपका इशूड स्टेज में। तो इसमें क्या करना है आपको, इसमें आपको कुछ नहीं करना, सिंपल सी चीज़ें। आपको इसमें Paytm ऐप पे जाना है। Paytm ऐप पे जाने के बाद आपको ट्वेंटी फोर इंटू सेवन पे जाके अपना एक कंप्लेन रजिस्टर करना है। वहाँ पे कंप्लेन रजिस्टर करने के बाद आपको वहाँ पे एक आरसी कॉपी अपलोड करना है, जो कि मैंडेट है इशूड में टैग को एक्टिवेट करने के लिए। तो ध्यान रखें कि आप अपना जो आरसी कॉपी है वहाँ पे अपलोड कर दीजिए ताकि आपका जल्दी से जल्दी टैग जो है वो एक्टिवेट हो जाए। एंड जो इसका थर्ड रीज़न है वो है आपका लो बैलेंस का। होता क्या है, जैसे कि हम किसी भी पर्टिकुलर toll plaza पे जाते हैं तो मान लीजिए फॉर एग्जांपल मैं एक एग्जांपल दे देता हूँ आपको कि आपके जो रिजर्व अमाउंट है वो है आपका वन फिफ्टी एंड जो आपके Paytm में बैलेंस है वो है फिफ्टी रुपीज़ का।
तो होता क्या है, अगर toll plaza का अमाउंट है वन ट्वेंटी का, तो वन ट्वेंटी आपके रिजर्व अमाउंट में से डिडक्ट हो जाता है। उसके बाद जो बाकी का जो अमाउंट बचता है वन ट्वेंटी के बाद, वो आपका क्या होता है, वहाँ से फ्लोट हो जाता है। जो आपके Paytm वॉलेट होता है वहाँ से फ्लोट होके वो सीधा रिजर्व अमाउंट में चले जाता है। अगर आपके Paytm बैलेंस, जो Paytm का वॉलेट है उसी में बैलेंस नहीं होगा तो वो फ्लोट ही नहीं हो पाएगा, और इस रीज़न से भी जो आपका टैग है वो आपका लो बैलेंस में शो करेगा। इस रीज़न से भी क्या होता है, जो आपका FASTag है वो काम नहीं करेगा। तो ध्यान रखें कि अपने Paytm वॉलेट में आप सफिशिएंट बैलेंस रखें हमेशा जब भी आप टोल क्रॉस कर रहे हों। एंड जो इसका फोर्थ रीज़न होता है वो होता है, जो फोर्थ रीज़न है आपका वो होता है सस्पेंशन मोड का। सस्पेंशन मोड में क्या होता है कि गलती से आप क्या करते हैं, अपने FASTag को डीएक्टिवेट कर देते हैं अपने ऐप से। वो आपको पता नहीं चलता, बट किसी गलती के वजह से वहाँ से जो FASTag का है वो कोई ऑप्शन क्लिक हो जाता है आपका, और वहाँ से वो FASTag जो है वो सस्पेंशन मोड में चले जाता है, डीएक्टिवेट हो जाता है। तो उसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना है, नॉर्मल सा है, आपको सीधा अपने Paytm ऐप पे जाना है, वहाँ FASTag पे क्लिक करना है। अपने FASTag प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद वहाँ पे एक्टिवेशन एंड डीएक्टिवेशन का स्टेप आता है, आपको सिंपल सा वो प्रोसेस जो है वो फॉलो करना है और जो आपका टैग है वो एक्टिवेट हो जाएगा। तो इन सब रीजंस को आप ध्यान में रखिए, जो भी प्रॉब्लम होता है इन सब रीजंस की वजह से ही होता है। कभी कभी ये भी रीज़न होता है कि आपका टैग जो है उसमें सफिशिएंट बैलेंस भी होता है, जो टैग है आपका उसमें सब कुछ है, फिर भी वो रीड नहीं करता है। आपके वॉलेट में भी बैलेंस है, आपका टैग भी सब कुछ सही तरीके से लगा हुआ है वहाँ पे, तब भी toll plaza पे जाने के बाद यही बोलता है कि वो Blacklist है। तो कि आपको क्या करना है, किसी अदर toll plaza पे उसको ट्राई करना है। अगर किसी अदर toll plaza पे भी आप ट्राई कर रहे हैं और फिर भी इस तरीके से आता है कि वो Blacklist है, तो आप फिर दूसरे प्रोसीजर की ओर जा सकते हैं, जो कि होता है हमारा रिप्लेसमेंट। इसमें क्या है, आपको अपने Paytm ऐप में जाके फिर से एक कंप्लेंट रेज करना होता है और ये बोलना है कि जो आपका टैग है वो आपने कई toll plaza पे ट्राई किया बट फिर भी नहीं चल रहा है, इस रीज़न से जो आप अपना टैग है वो रिप्लेस कराना चाहते हैं, मीन्स बदलना चाहते हैं। तो आपका इसमें सिंपल सा कुछ एक आर सी कॉपी एंड आपका एड्रेस होता है जो कि आपको वहाँ पे अपलोड करना होता है, और आपका जो रिप्लेसमेंट है वो सेवन टू फोर्टीन डेज़ के अंदर अंदर हो जाता है। तो बाकी आपको वीडियो के एंड में अगर कोई भी डाउट आता है, कोई भी प्रॉब्लम आता है कि अभी आ, कुछ भी अगर आप पूछना चाहते हैं तो बिल्कुल हम हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी मेंशन है, आप मेल भी कर सकते हैं।
और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली हर एक वीडियो आप तक पहुंचे। Thank you so much for watching this video.
FASTag is becoming mandatory from first December twenty nineteen and it's part of our government's Digital India initiative to promote digital payments at toll plazas and decongest national highways and ensures seamless movement of vehicles. Get your FASTag today.